हेलो दोस्तों मेरा नाम पंकच कुमार है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसा एप्लिकेशन जिसमें 35 सेकंड में पुरे घर का खर्चा निकाल सकते हैं दोस्तों और साथ ही साथ कितना कितना मटेरियल लगेगा इसका भी उस एप्लिकेशन के जरिये हमें तुरांथ ही 30 सेकंड के अंदर में पता चल जाएगा दोस्तों मैं इस वीडियो में आपके लिए बिल्डिंग ड्राइंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं दोस्तों आज इसी प्रकार मैंने बिल्डिंग ड्राइंग से रिलेटेड उसका खर्चा बिल्डिंग ड्राइंग को देखकर आप असानी से कैसे निकाले इस पर आज मै वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तों आप लेकिन इसके लिए आपको इस वीडियो के अंतक बने रहना होगा दोस्तों आएट चलते हैं मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर यह देखिए दोस्तों यहाँ पर एक एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है दोस्तों सिविल कुएंटिटी इस 60-meter इस application को आप Google Play से जब प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों और यह तो फिर मैंने वीडियो के description में इसका link दे दिया है दोस्तों वहां से भी आप जाकर इस application को डाउनलोड कर सकते हैं आईए चलते हैं दोस्तों application को अपन उपन करते हैं यह देखिए दोस्तों उपन हो रहा है civil quantity estimator इस application का नाम है दोस्तों यहां पर देखिए दोस्तों इस प्रकार का interface इसका आपको दिखाई देगा दोस्तों इसमें सभी प्रकार का चीच जितना भी construction से related जो भी पता है उसको आप यहां से तुरंट उसको calculate कर सकते हैं कि कितना कितना उसमें material लगेगा ठीक है दोस्तों लेकिन सबसे मुख के बाद तो हम आज करेंगे construction cost के बारे में मतलाब आपको सिर्फ इसके लिए आपको सिर्फ दो चीजे को पता होनी चाहिए दोस्तों पहला चीज बिल्टा पेरिया आपको पता होना चाहिए आपके building जो भी आप बनाएंगे उसका और दूसरा चीज आपके जो छेत्र में material के साथ जितना भी cost price चर रहा होगा contractor के द्वारा उस चीज को आपको पता होना चाहिए उसी दो अधार पे आपका ये पूरे building का खर्चा निकाल के तुड़न दे देगा दोस्तों ये देखे दोस्तों अपन चलती है इसमें इतना मैसे अपन first वाले के बारे में आज बात करेंगे दोस्तों construction cost के बारे में ठीक है दोस्तों इसको उपन कर लिए इसका इंटरफेस इस प्रकार से दिखाई देगा दोस्तों और इसमें अपन देखेंगे ये देखेंगे दोस्तों building area square feet में और एक cost per square feet में आपका ये चीज आपको पता होना चाहिए दोस्तों building area के लिए आपको किसी engineer से आपको plan जब आप बनवाने जाएंगे तो वो आपको उसका building area बना के देदेगा दोस्तों जैसे कि आपका मकान आपका जो प्लाट का साइज है वो 2000 square feet है लेकिन आप पूरे 2000 square feet में construction ना करके आप उसको 1800 square feet या 1600 square feet में construction कराती हैं ठीक है दोस्तों यह चीज आपका आपका building area होता है दोस्तों उसके बाद आपके छेतर में जो contractor जिस प्राइस से आपका मकान बनाएगा with material के साथ उसको आप इसमें cost per square feet में आप लिग देंगे दोस्तों ठीक है तो आईए अपन चलते हैं एक example लेते हैं दोस्तों जैसे 2000 square feet में आपका plot area है और इसका construction area या built up area आ रहा है 1800 square feet दोस्तों तो इसमें अपन 1800 square feet डालते हैं दोस्तों और अभी market में आपके छेतर में जितना भी with material के साथ चल रहा हो उसके हिसाब से आप calculate कर लिजेगा दोस्तों जैसे अपन 1200 square feet with material के साथ लेके चलते हैं दोस्तों अपन आप calculate कर देंगे calculate पर click करेंगे तो इस प्रकार से आपको इसके interface दिखेगा दोस्तों यह देखें यहाँ पर पूरा निकाल दिया है दोस्तों इस प्रकार से यह देखें एप्रोक्सिमेट एमोंट आप कोस्ट फ़र गिवेन कंस्ट्रक्सानीच 21,60,000 21,60,000 का यह आपका इतना टुटल एप्रोक्सिमेट कोस्ट आया हुआ है दोस्तों 1800 स्कार फिट बिल्ट अप एरिया का 1200 रुपय के हिसाब से और इसमें कितना कितना परसेंट माटेरियल लगेगा यह देखें दोस्तों एप्रोक्सिमेट कोस्ट आउन वेरियास वर का आप माटेरियास एस पर थम भूल के अनुसार यह परसेंटेज हिसाब से इसमें निकाल परसेंट दूलाग 25,680 रुपय एगरिगेट का 7.4 परसेंट एक लाग 79,840 रुपय और इस्टील का 24.6 परसेंट जोकी 5,31,360 रुपय फिनिसिंग का 16.5 परसेंट का 4.1 परसेंट प्लस टाइल से का 8 परसेंट प्लस ब्रिक्स का 4.4 परसेंट जोकी टूटल मिला के 3,56,400 रुपय हो ग़े दोस्तों उसी प्रकार फिटिंग बगरा का 22.8 परसेंट विन्डो का 3.4 परसेंट प्लस प्लम्बिंग का 5.5 परसेंट प्लस इलेक्ट्रिसिटी ये इलेक्ट्रिकल का 6.8 परसेंट प्लस सेनेटरी का 4.1 परसेंट और है दोस्तों ज लाग 95480 रुपे ओगा दोस्तों ठीक है इस प्रकार से मेटेरियल पर्सेंटेज सथ इस प्रकार थम बोल के अनुसार दिया गये दो S узस्तों निकल के आया है और उसके बाद आपना चलते हैं Iska कितना कितना material आपको लगेगा वो भी यहाँ पर देखिए दोस्तों कितने असानी से निकाल के दे दिया है यह देखिए दोस्तों यहाँ पर नीचे में quantity of material required for 1000 square feet ठीक है दोस्तों इसको 1000 square feet के अनुसार यह calculate किया है और इसका built up area हमने डाला है 1800 square feet तो 1800 square feet के अनुसार इसका इतना इतना material लगे गए दोस्तों सीमेंट का 720 का 1468 ton aggregate का 1094 ton steel का 7200 kg paint का 3024 लीटर और ब्रिक्स का 14400 पीस टूरिंग का 2340 ठीक है दोस्तों तो उसे प्रकार यह philanthropy दिया है यहां पर इतना इतना खर्च आपका आयगा दोस्तों 6 मेंना का duration में मतलब कितना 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 खर्च आजएगा यह नीचे में दिया है दोस्तों किया आपका कितने यह दिन में कितने में में complete हो जाएगा आपका मकान ठीक है दोस्तों और कितना कितना खर्चा आएगा इस हिसाब से इसको इस एप्लिकेशन से आप लोग निकाल सकते हैं दोस्तों केवल 30 सेकंड में आप निकाल सकते हैं आपके घर का खर्चा को ठीक है दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही अगर ये वीडियो मेरी पसांद आई तो करें लाइक अगर आप इस वीडियो में नहीं हैं सस्क्राइब कर देना दोस्तों धन्यवाद दोस्तों जय हिन जय भारत